Hello guys, Mahavir Jangid here और ये है हमारा Polity का लेक्चर नंबर वन। इस लेक्चर में हम बेसिक्स ऑफ the constitution के बारे में डिस्कशन करेंगे, जिसमें हम सबसे पहले जानेंगे कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी डेफिनेशन क्या है, ठीक है, और इसमें इसको किसने बनाया है और इसमें इसको बनाने में कितना समय लगा है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और उसके बाद में हम जाएंगे उसकी कुछ डिफरेंट डिफरेंट टर्मिनोलॉजी यूज़ हो करते हैं हम, तो उसमें हमें डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स जो है सुनने में मिलते हैं कि ये पार्ट्स क्या हैं, ये चैप्टर्स क्या होते हैं, articles, clause, sub clause, schedules, ये सारी क्या हैं। इसमें काफ़ी कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। तो इस लेक्चर में आपके मैं सारे ये डाउट्स क्लियर करने वाला हूँ। सो आप इस वीडियो को एंड तक देखिए एंड I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद में कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर के जितने भी आपके बेसिक्स जो क्लियर नहीं थे वो सारे यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो ये है हमारा Polity का लेक्चर नंबर वन, जो कि बेसिक्स ऑफ the constitution के ऊपर है। बेसिक्स ऑफ the constitution में हम कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन उसको जानने का कोशिश करेंगे और उसके बाद में हम कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड वेरियस टर्मिनोलॉजी है उनको भी डिस्कस कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसका डेफिनेशन क्या है, what is constitution. तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में समझने से पहले मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुना देता हूँ। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले इंडिया की अगर बात करें, इंडिया इंडिपेंडेंट था और उसके बाद में पुर्तगीज जो यहाँ पे सबसे पहले आते हैं कालीकट में, और उसके बाद में उनका सीक्वेंस जो रहेगा वो पुर्तगीज के बाद में डच, उसके बाद में इंग्लिश, उसके बाद में डेनिश एंड लास्ट में आएंगे फ्रेंच पीपल। तो यहाँ पे जो इंग्लिश पीपल है ये जब यहाँ पे इंडिया में आए थे as a trading company, trade करने के लिए, बट जल्द ही ये आप देखेंगे कि ये पॉलिटिकल पावर बन जाएंगे इंडिया में, पॉलिटिकल पावर। तो पॉलिटिकल पावर बनने के बाद में इन्होंने इंडिया में अराउंड 192 इयर्स तक यहाँ पे रूल किया, यहाँ पर राज किया। इसको राउंड फिगर में हम 200 इयर्स कह सकते हैं। तो ये 200 तक इन्होंने जब यहाँ पर राज किया तो यहाँ पर जो इंडियंस रह रहे थे उनका बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन किया। तो ये एक्सप्लॉयटेशन करने के कारण जो जो हमने इस जो पूरे ये टाइम पीरियड में हमने सीखा है कि इस प्रकार से लोग हमारा एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं, तो वह सारी की सारी बातें हमने उन सबको ध्यान में रखकर जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इसको इन्वॉल्व किया है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन। देखिए कॉन्स्टिट्यूशन के लिए फर्स्ट पॉइंट आप रीड कीजिए, constitution is a compilation of rules and laws. यहाँ पे मैं इसको इरेज कर देता हूं। Okay, constitution is a compilation of rules and laws based on which the rule of a country is run. The rule of a country is run. यानी अगर इसका हिंदी में अगर ट्रांसलेट करें तो कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान नियमों एंड विधियों, लॉज यानी विधियों का संकलन, कंपाइलेशन यानी संकलन है, जिसके आधार पर किसी भी देश की शासन व्यवस्था चलाई जाती है। यानी कि संविधान नीतियों और विधियों का ऐसा संकलन होता है जिसके आधार पर किसी भी देश की शासन व्यवस्था चलाई जाती है या संचालित की जाती है। और सेकंड पॉइंट पे आइए आप, it is a map of power, यानी कि ये शक्ति का मानचित्र है। And it is a supreme law, supreme law यानी सर्वोच्च कानून है, यानी इंडिया में इससे ऊपर कोई कानून नहीं होगा। जितने भी कानून हैं, जितने भी लॉज हैं, ये सारे के सारे हमें कहाँ से मिल रहे हैं? Constitution of India से। यानी हम आगे जाके जैसे पढ़ेंगे कि एग्जीक्यूटिव है, जुडिशरी है, लेजिस्लेटिव है, इस सबको जो पावर्स मिल रहे हैं ये सारे के सारे ये कॉन्स्टिट्यूशन से मिल रहे हैं। और जितने भी यहाँ पे अलग अलग बड़ी जो बॉडीज जो है उनका भी जो अपॉइंटमेंट हो रहा है, उनका जो सिलेक्शन हो रहा है, वो भी कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है और उसके अकॉर्डिंगली उनके जो है अपॉइंटमेंट्स होते हैं। अब आते हैं पॉइंट नंबर थर्ड पे। पॉइंट नंबर थ्री रीड कीजिए मेरे साथ में। The constitution of India was made by a constituent assembly which were formed on sixth of December 1946। ठीक है, यानी हमारा जो इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ये संविधान जो है, ये किसने बनाया है? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। अब ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कौन कौन थे? यहाँ पे अराउंड 389 पीपल थे, इसमें इतने लोग इन्वॉल्व थे, इन्होंने मिल करके इस कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया। यानी कि अब इतने लोगों की जरूरत क्यों पड़ी? तो यहाँ पे देखिए, जैसे कि अगर मैं कहूँ कि ये इंडिया है हमारा प्यारा भारत, अब इसमें अगर लिमिटेड लोग होंगे तो ये इस अलग-अलग इलाके से रिप्रेजेंट नहीं कर पाएंगे इंडिया को, उनको वहाँ पर क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, कैसे वहाँ की उनकी ज़िंदगी चल रही है, ठीक है। तो इसलिए हमने क्या किया कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई और उसमें अलग-अलग इंडिया के अलग-अलग रीजन से हमने लोगों को बुलाया और उनको बुला करके उनको पूछा कि हम आपके वहाँ पर क्या प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो, उन सबको हमने कॉन्स्टिट्यूशन में इन्वॉल्व कर लिया, ठीक है। इसीलिए जो है हमारा ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है इसमें 389 पीपल इन्वॉल्व थे यहाँ पे, ठीक है। अब ये यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान रखना कि कॉन्स्टिट्यूशन किसने बनाया, इसको लेकर के काफ़ी बच्चों में कंफ्यूजन होता है। तो ज़्यादातर बच्चे नाम लेते हैं कि बाबा साहेब जी अंबेडकर ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखना है कि इसमें कोई डाउट नहीं कि बाबा साहेब जी का बहुत बड़ा रोल था कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में, लेकिन जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना है उसके अंदर देखो यहाँ पे कितने 389 पीपल इन्वॉल्व थे, कोई एक पर्सन इन्वॉल्व नहीं था इसमें, ठीक है। तो बाबा साहेब जी जो है यहाँ पे ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन पूरा फ्रेम किया गया और उसको पूरा लिखने का काम जो कमेटी थी उसके चेयरमैन जो है बाबा साहेब जी अंबेडकर थे। तो उनका बहुत बड़ा रोल था कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में, ठीक है। उनको आज भी इंडिया के लोग याद करते हैं। और आप अगर दिल्ली वगैरह ये साइड में घूमने जाओगे तो आप देखोगे जब आप उनका नाम लोगे तो लोग उनकी तारीफ करते हुए नहीं थकते हैं, ठीक है। इतना बड़ा रोल है उनका कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में डॉक्टर बाबा साहेब जी अंबेडकर का, ठीक है। तो यहाँ पे अब नेक्स्ट पॉइंट पे हम आते हैं।
It took around two years eleven months and eighteen days to make a complete constitution. यानी हमारा जो भारत का संविधान जो है उसको बनाने में दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा, ठीक है। और इसमें ये आपको ध्यान रखना है कि ये जो हमारा Constitution है इसमें अगर एमसीक्यूज आपसे पूछते हैं तो वहाँ पे अगर ईयर में लिखा होगा one year, two year, three year, है ना, तो यहाँ पे ध्यान रखना three years will be the correct answer, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ ट्वेल्व डेज ही कम है इसमें, है ना, तो ये थ्री इयर्स में, तो ये three years will be the correct answer. तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करना है कि ये तो हमने पढ़ा ही नहीं। तो ये I hope आपको यहाँ पर यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। और अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए अब जो हम Constitution की कुछ टर्मिनोलॉजी उसको जानने की कोशिश करेंगे। यानी कि जब भी आप Constitution पढ़ते हो तो उसके उसमें आपको देखो कुछ अलग अलग जो सुनने में मिलता है कि कुछ पार्ट्स हैं, ये फला फला पार्ट्स, ये आर्टिकल्स नंबर, ये शेड्यूल्स, क्लॉज, सब क्लॉज, ये क्या है, है ना। इसमें आप काफ़ी कंफ्यूज कर जाते हो और आपको लगता है कि ये Constitution पढ़ना तो बहुत ही उसके लिए तो बहुत ही नॉलेज चाहिए, नॉर्मल आदमी पढ़ ही नहीं सकता। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे देखो सिंपल सा लॉजिक लेते हैं हम, जैसे कि आपके पास कोई भी बुक है, है ना, कोई भी बुक है, उसका अगर मैं कहूँ कि इंडेक्स वाला जो जो पेज में ले रहा हूँ, जैसे ये बुक है उसमें यहाँ पर इंडेक्स लिखा है, ठीक है। ये इंडेक्स में यहाँ पे आप देखोगे कि chapter number one, chapter number two, chapter number three, chapter number four ऐसे लिखे होते हैं। अब ये चैप्टर नंबर क्यों लिखे होते हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ यहाँ पे आप चैप्टर नंबर में, ये चैप्टर नंबर में जाओगे, जैसे जंप करोगे वहाँ पे ये चैप्टर नंबर में, तो यहाँ पे क्या होगा, ये जैसे ये चैप्टर आएगा उसको फिर से ये नंबर वन चैप्टर को फिर से अलग अलग हेडिंग हेडिंग्स में उसको डिवाइड कर रखा है और हेडिंग्स को भी और सब हेडिंग्स में डिवाइड करके रखा हुआ है। तो ये क्यों करते हैं पूरा, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ये आपको इजी वे में ये चैप्टर समझ में आए, इसीलिए ये जो हेडिंग्स एंड सब हेडिंग्स जो है ये पूरी बनाई जाती है। तो सेम वे सेम वे उसी प्रकार से अगर हम Constitution की बात करें तो आपको इजी वे में समझ आने के लिए उसको डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में, चैप्टर्स में, आर्टिकल्स में, clause, sub clause and schedules में उनको तोड़ के आपके सामने पेश करते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। और इवन जब जैसे कोर्ट होता है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, जहाँ पे जो कुछ केसेस चलते हैं, तो उस उन वहाँ पर क्या होता है कि जैसे यहाँ पे मान के चलिए कि ये यहाँ पे देखो कोर्ट है और यहाँ पे जज साहब बैठे हैं, जज साहब बैठे हैं और ये अदर डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे लॉयर्स जो है केस लड़ते हैं अपना। तो ये लॉयर बोलेगा कि according to part three article nineteen we have freedom of speech and expression. तो ये ये इन्होंने मेंशन कर दिया कि जो है आप जो है पार्ट जो है थ्री में जाइए, पार्ट थ्री में जाइए, वहाँ पे आर्टिकल नंबर नाइनटीन है, उसमें क्लॉज जो है ए है, है ना। तो ये ये क्या कर रहा है, ये हाई हाई कोर्ट को जो है अभी अब उनको अगर चेक करना है कि ये वाकई में लिखा है या नहीं लिखा, तो ये क्या करेंगे, Constitution पूरा नहीं पढ़ेंगे, ये जाते जाकर सीधे वहाँ पे उसी पेज पे जंप कर जाएंगे। उसमें क्या करेंगे, पार्ट थ्री में जाएंगे और वहाँ पे आर्टिकल नंबर नाइनटीन देखेंगे, उसको भी आर्टिकल नंबर नाइनटीन में भी काफ़ी सारे A B C D E F काफ़ी है, तो उसमें ए में जाकर के दो चार लाइन्स जो लिखे हैं वो रीड कर लेंगे, तो ये कंफर्म हो जाएगा। यानी कोई चीज़ अगर आपको Constitution में ढूंढना है और वो इजी वे में ढूंढना है तो उसके लिए इसको पार्ट्स में, चैप्टर्स में, आर्टिकल्स में, clause, sub clause and schedules में, इन सब में डिवाइड करके पेश किया जाता है।
तो अब हम जो है इनको थोड़ा डिटेल में जान लेंगे। देखिए Constitution जो है हमारा इंडिया का, उसमें कितने पार्ट्स हैं। तो एट प्रेजेंट की बात करूं तो ये रेड नंबर में जो है ये एट प्रेजेंट की बात है, टोटल 25 पार्ट्स हैं, ठीक है। Constitution of India हमारा कितना 25 पार्ट्स में डिवाइड है। अब ये 22 क्या है, ये 22 जो है, जो हमारा जब Constitution बन के रेडी हुआ था उस समय का आंकड़ा है ये, 22 थे, लेकिन उसमें तीन जो है ये ऐड हो गए, कभी एक दो बार रिमूव भी हुए हैं, कुछ ऐड भी हुए हैं, ऐसे करके टोटल इसमें फाइव टाइम्स जो अमेंडमेंट्स हो चुके हैं। अमेंडमेंट्स का मतलब क्या होता है? अमेंडमेंट्स का सिंपल मतलब है हमारे जो Constitution है इसमें किसी भी प्रकार का चेंज करना, ठीक है। यानी अगर Constitution जो है, क्योंकि लॉ की बुक है और बहुत मानी हुई बुक है, तो इसमें अगर डॉट भी लगाना है तो उसको क्या बोलेंगे, ये अमेंडमेंट हुआ है उसमें, है ना। यानी किसी भी टाइप का जो चेंज करते हैं हम Constitution में उसको बोलते हैं अमेंडमेंट। तो यहाँ पे अगर हम बात करें पार्ट्स में, पार्ट्स में टोटल फाइव टाइम्स जो है अमेंडमेंट हो चुके हैं। अब नेक्स्ट आते हैं चैप्टर्स पे। चैप्टर्स भी आपको बहुत सारे Constitution मिल जाएंगे, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो है आर्टिकल्स। आर्टिकल क्या होता है, इसको हिंदी में कहते हैं अनुच्छेद। अनुच्छेद, ये चैप्टर उसको बोलते हैं अध्याय, और पार्ट को बोलते हैं भाग। तो ये अनुच्छेद जो है, अनुच्छेद जो है ये हमारे Constitution of India में कितने हैं, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि अभी एट प्रेजेंट में 465 आर्टिकल्स हमारे Indian constitution में है, जो कि जब हमारा Constitution बना था तब कितने थे, 395 ही थे, उसमें इतने सारे ऐड कर दिए गए हैं, ठीक है। और इसीलिए हम कहते हैं कि हमारा इंडिया का जो Constitution जो है ये वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट Constitution है, यानी सबसे ज़्यादा बड़ा, सबसे ज़्यादा वास्ट जो Constitution है वर्ल्ड का, वो इंडिया का Constitution है। क्योंकि यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब्स है, डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स है, डिफरेंट डिफरेंट यहाँ की ज्योग्राफी है, डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन के लोग यहाँ पर रहने वाले हैं, उन सब के अधिकारों को हमने एक साथ में लेकर के ये Constitution बनाया, इसलिए ये ज़्यादा वास्ट बन गया है, ठीक है। अब आते हैं क्लॉज पे। क्लॉज ध्यान रखना है कि क्लॉज की भी कोई लिमिट नहीं है, ये कितने भी हो सकते हैं, इनका कोई ऐसी संख्या नहीं है कि इतने इतने कुछ तो क्लॉज है, ये सिर्फ समझते हैं। देखो यहाँ पे अगर जैसे मैं कहूँ part three, part three, part three में कुछ लिखा होगा आर्टिकल नंबर, मान के चलिए आर्टिकल नंबर 16, तो 16 तो हो गया आर्टिकल, इसके आगे अगर जुड़ जाए 16 ए जुड़ गया, यहाँ पे ऐड हो गया, यानी ये क्या है, ये क्लॉज है, ये ए क्या है, ये क्लॉज है। उसके आगे अगर जुड़ जाएगा ए में और जुड़ जाएगा यहाँ पे सी जुड़ जाएगा यहाँ पे, तो ये क्या होगा, ये सब क्लॉज होगा गाइस, ठीक है। तो इसको हिंदी में कहते हैं परंतुक, और ये सब क्लॉज है, इसको कहते हैं उप परंतुक, ठीक है। ये सिर्फ समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए है कि यहाँ पे आपको यहाँ पे जाना है और जो हम बात करें वहां पे जाकर रीड करना है। ये सिंपल वे में Constitution को अंडरस्टैंड करने के लिए ये क्लॉज में सब क्लॉज में डिवाइड कर देते हैं। और उसके बाद में आता है शेड्यूल्स। शेड्यूल्स को हम हिंदी में कहते हैं अनुसूची।
और अनुसूची जो है हमारे अभी एट प्रेजेंट में कितनी है, टोटल 12 अनुसूचियां हैं। और पहले कितनी थी जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना तब ये 8 थी, ठीक है। तो उस टाइम में पंचायत वगैरह नगर पालिका वगैरह इसमें ऐड नहीं थे, लेकिन अभी ऐड कर दिए गए। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि जो हमारा जो ये शेड्यूल्स जो है इसमें कितने टाइम्स जो अमेंडमेंट हो चुके हैं, कितने टाइम्स में चेंजेस हो चुके हैं, तो ये गाइस यहाँ पे 7 टाइम्स जो इसमें चेंजेस हो चुके हैं, ठीक है। अब गाइस एक बात हम यहाँ पे और समझ लेंगे कि ये प्रियम्बल करके ये, ये आपने सुना होगा, आप हम स्कूल के टाइम पे बोलते भी थे, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign democratic republic and वला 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 जो भी ये है, ये पूरी जो प्रियम्बल जो है, तो ये जो प्रियम्बल जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं है, इसको लेकर के काफी लंबा डिबेट चला। स्टार्टिंग में तो जो केसेस आए थे उसमें बोला कि ये पार्ट नहीं है, लेकिन केशवानंद भारती का जो केस आया था जो कि 1973 में आया था, उस टाइम पे सुप्रीम कोर्ट अपना वर्डिक्ट चेंज करेंगे और बोलेंगे हाँ प्रियम्बल जो है ये पार्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है, इसका भाग है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि हमने जैसे यहाँ पर पढ़ा कि 25 टोटल पार्ट्स है कॉन्स्टिट्यूशन के, लेकिन अगर इसमें प्रियम्बल ऐड करके आपसे पूछते हैं कि आफ्टर एडिंग या after including preamble how many parts are there in our Indian constitution, so the answer will be 26। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। प्रियम्बल यानी हमारी प्रस्तावना जो है इसको इंक्लूड करने के बाद में टोटल 26 पार्ट्स हो, हो जाते हैं Constitution of India में। और एक केशवानंद भारती केस जो बहुत फेमस था, किससे रिलेटेड है, ये प्रियम्बल से रिलेटेड है। और यहाँ पे देखो अब इसमें केस में एक बात और भी कही गई जो हम प्रियम्बल के टाइम पर और क्लियर कर लेंगे। प्रियम्बल इसको कहा कि ये अमेंडेबल है या नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये अमेंडेबल है, खाली इसकी बेसिक स्ट्रक्चर में अमेंडमेंट नहीं होगा और बाकी इसको आप जो जैसा चाहे वैसा आपको इसमें चेंजेस ला सकते हैं, अमेंडमेंट कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जो मैंने ये बेसिक इन्फॉर्मेशन दी है ये आपको समझ में आई होगी और ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल भी होगी। और इसी के साथ हम ये लेक्चर यहीं पे जो फिनिश करते हैं। So thank you, thank you very much, and if you like my videos please like, share and subscribe.